hello friends, मैं प्रशांत एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल AP व्लॉगर में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Pioneer का double din music system में क्या-क्या settings होती हैं, इसको किस तरीके से सेट करना है और उसका क्या सिस्टम settings है। टोटल मैं डिटेल में आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि यह है Pioneer का double din music system जो कि इनबिल्ट डीवीडी प्लेयर के साथ आता है। ये काफ़ी लेटेस्ट मॉडल है। तो इसी के बारे में आपको मैं डिस्क्राइब करूंगा क्या settings हैं, किस तरह से ऑडियो सेट करना है, किस तरह से इसको आ, बाकी की settings करनी है। तो सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा ये है ऑन ऑफ का बटन, साथ ही साथ ये मोड के लिए भी होता है, मतलब आप रेडियो या कुछ भी सेट करना चाहें तो इसी से होगा। देखें अभी हम ऑन करते हैं इसको, तो ये अभी रेडियो पे सेट है। इसी से आप इसके मोड भी चेंज कर सकते हैं, मीन्स ऑक्स करना है तो देख सकते हैं आप ये ऑक्स है, इसको आप रेडियो पे या ब्लूटूथ ऑडियो पे करना चाहें तो इसी बटन से ये चेंज होता है। तो ठीक है दोस्तों, बाकी दूसरी settings मैं बताऊं आपको, ये जो हैं ये आपके आ, उसके एफएम के चैनल चेंज करने के लिए हैं, वन टू थ्री, ये छः तक हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये दोस्तों ये पोर्ट दिया गया है पेन ड्राइव के लिए, यहाँ पे आप अपना पेन ड्राइव लगा सकते हैं। ये ऑक्स केबल का पोर्ट है और ये चैनल सर्च करने के लिए दोस्तों, मीन्स अगर आप रेडियो चला रहे हैं और रेडियो की स्कैनिंग करना चाहते हैं, मतलब चैनल की स्कैन करना चाहते हैं, तो ये स्कैनिंग के लिए होगा। ये नेक्स्ट के लिए है, ये प्रीवियस के लिए बटन दिया हुआ है यहाँ पर, और ये प्ले पॉज के लिए ये बटन दिया हुआ है। ये आपका ब्लूटूथ जब आप कनेक्ट करते हैं तो कई डिवाइस जब आपके फ़ोन इसमें कनेक्ट रहते हैं, मीन्स कई डिवाइस से कनेक्ट हो जाता है जब आपका, तो इसको आगे पीछे करने के लिए मीन्स कौन से फ़ोन से कनेक्टेड करना चाहते हैं, रेडमी नोट सेवन से करना चाहते हैं, ये वन प्लस है, बहुत सारे फ़ोन अगर आप अपने इसमें कनेक्ट कर लेते हैं, दैट मीन्स कि एक से ज़्यादा फ़ोन, तो यहाँ से आप डिवाइस अपना सेलेक्ट कर सकते हैं कौन से फ़ोन से आपको कनेक्ट करना है। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। और मेन इसका मेन्यू है, इससे आप इसको बीच में प्रेस करेंगे तो मेन्यू खुल के आ जाएगा। ये देखिए, इसको आपको वॉल्यूम को मूव कराना होगा इस तरीके से, तो ये सारे फंक्शंस आपके सामने आ जाएंगे। तो देख सकते हैं ये ऑडियो, उसके बाद इल्यूमिनेशन, सिस्टम settings हैं, मिक्स ट्रैक सेटिंग है, फंक्शन सेटिंग है और ये है। तो सबसे पहले ऑडियो में हम चलते हैं। तो ऑडियो में अगर आप सेटिंग करना चाहते हैं तो फिर से एक बार इसको प्रेस करना पड़ेगा। ये देखिए, तो ऑडियो में settings आती है loudness, S L A, equalizer setting, fader, balance, subwoofer on या ऑफ अगर आपने सबवूफर लगाया हुआ है, स्पीकर लेवल क्या होना चाहिए, crossover, positions, save settings and load settings. तो सबसे पहले इसके बाद है बेस आपका और ये लाउडनेस है। तो हम बेस से स्टार्ट करते हैं। देखिए बेस में क्या होगा कि बेस आपका बूस्ट हो जाएगा, यानी कि गाड़ी आपके स्पीकर्स का बेस बढ़ जाएगा, बट वोकल्स सेम रहेंगे इसमें। तो इसमें दो ऑप्शन है, लो एंड हाई, ऑफ। ये ऑफ कर देंगे तो बेस आपका बिल्कुल बंद हो जाएगा। इसमें लो और हाई। और दोस्तों ये जो चेंज कर रहा हूं मैं, इसको प्रेस करना पड़ेगा आपको, वॉल्यूम बटन को, ये वॉल्यूम रॉकर को आपको चेंज प्रेस करना पड़ेगा, इसी से ये ऑन ऑफ और लो होगा। दूसरा है दोस्तों ये लाउडनेस। लाउडनेस में क्या है कि ये इसमें तीन ऑप्शन है, लो, सॉरी, मीडियम, हाई। ये सारा मैं प्रेस करके कर रहा हूँ। ये वॉल्यूम रॉकर को आपको प्रेस करना होगा, उसी से ये सारे फंक्शंस चेंज होंगे। तो लाउडनेस में आपका वोकल सेम रहता है, इसमें भी आपका बेस थोड़ा सा बढ़ जाता है। ये एस एल ए है दोस्तों, इसको वन टू थ्री मीन्स इसमें भी ऑडियो में से रिलेटेड है ये। आपको अगर ऑडियो क्वालिटी चेंज करना है या ऑडियो क्वालिटी में अगर थोड़ा सा इफेक्ट लाना है, मीन्स आपका वॉल्यूम बूस्ट होता है, इससे थोड़ा सा वॉल्यूम बूस्ट होगा अगर आप नोटिस करेंगे तो। इसको आप वन टू थ्री इसको फोर तक सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है इक्वलाइजर settings, इस पर आप प्रेस करेंगे तो ये कस्टम settings है, यानी कि आप अपनी settings बना सकते हैं, आपको क्या क्वालिटी ऑडियो का चाहिए अपने स्पीकर्स से, तो ये आप कस्टम सेटिंग बना सकते हैं। बाकी की सारी settings जो होंगी वो प्रीसेट होंगी, जैसे फ्लैट होगा, फ्लैट से मतलब बिल्कुल इक्वल होगा, कहीं से कोई एक्स्ट्रा बास या एक्स्ट्रा ट्रेबल नहीं होगा। ये सुपर बास यानी कि इसमें बेस बढ़ जाता है आपका, वोकल सेम रहेंगे। ये पावरफुल, इसमें भी आपका बेस बढ़ जाता है, हालांकि वोकल पे भी इफेक्ट पड़ता है। इसी तरीके से ये, अ, वोकल्स रहेगा, कस्टम वन एंड टू, यानी कि दो इक्वलाइजर आप अपने चॉइस के सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों फेडर। फेडर क्या होता है कि आपके गाड़ी में अगर चार स्पीकर लगे हुए हैं, डोर स्पीकर हैं, तो आप चूज कर सकते हैं कि फ्रंट के दो चलाने हैं आपको या रियर के दो चलाने हैं। ये देखिए दोस्तों, अगर आप रियर पे करेंगे तो ये 25 तक वॉल्यूम जाएगा। 25 तक जाने के बाद ये रियर के ऑन, प्रॉपरली रियर के ऑन हो जाएंगे और फ्रंट के बिल्कुल बंद हो जाएंगे। इसी तरीके से फ्रंट के आप अगर वॉल्यूम को इस तरीके से घुमाते हैं तो आप देखेंगे कि ये तो सेंटर में होगा, यानी कि चारों स्पीकर आपके प्रॉपर वर्क करेंगे, चारों स्पीकर पे बराबर ऑडियो निकलेगा। अगर आप इसको फ्रंट का स्पीकर ऑन करना चाहते हैं, प्रीवियस के यानी कि बैक के ये बंद करना चाहते हैं रियर सीट के अपनी, तो आप इसको इस तरीके से फुल कर सकते हैं। फुल मैक्सिमम 25 है, यानी कि अब इस समय में आपके फ्रंट के स्पीकर ही काम करेंगे, पिछले बंद हो जाएंगे। तो ये settings है दोस्तों, इसको मैं ज़ीरो कर देता हूं ताकि चारों स्पीकर प्रॉपर ऑडियो निकालें। नेक्स्ट है दोस्तों बैलेंस।
बैलेंस यानी कि लेफ़्ट राइट, आप सिर्फ़ राइट के स्पीकर चलाना चाहते हैं तो आप राइट का वॉल्यूम मूव कर सकते हैं, ये भी 25 तक जाएगा। इसी तरीके से अगर आप सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने लेफ़्ट साइड लेफ़्ट साइड के स्पीकर्स ऑन करना चाहते हैं, लेफ़्ट साइड के ही आप चाहते हैं उन्हीं से ऑडियो आए, तो आप सिर्फ़ लेफ़्ट पे इसको मूव कर सकते हैं। दोस्तों ये कम ज़्यादा जो होगा ये वॉल्यूम रॉकर पे होगा, वॉल्यूम को मूव कराना पड़ेगा आपको। इसी तरीके से ये दोस्तों प्रीवियस यानी बैक जाने का बटन है, ये देखिए। नेक्स्ट आ जाता है सब वूफर ऑन या ऑफ। अगर आपकी गाड़ी में सब वूफर लगा हुआ है तो इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। स्पीकर लेवल है और ये स्पीकर लेवल जो होता है फ्रंट के फ्रंट के ज़ीरो है, यानी कि आपके फ्रंट के कितना स्पीकर वॉल्यूम चाहिए आपको। ऐसा भी कर सकते हैं। इसमें ये भी ऑप्शन है कि जैसे आप फ्रंट के लेफ्ट के स्पीकर का कितना साउंड चाहते हैं और राइट में कितना साउंड चाहते हैं। अगर मैं लेफ्ट में इसको बढ़ा देता हूँ, दैट मीन्स कि लेफ्ट के स्पीकर से ज़्यादा आवाज़ आएगी इन कंपेयर ऑफ राइट के स्पीकर्स। तो इसको मैं ज़ीरो रखता हूँ, ज़ीरो दैट मीन्स सेंटर में है, दोनों स्पीकर से लेफ्ट और राइट दोनों ही साइड से बराबर वॉइस निकलेगा। ये क्रॉसओवर हो जाता है। ये पोजीशंस, पोजीशंस में आपका front and right, front left and front right, यानी कि आप कौन सा स्पीकर ऑन रखना चाहते हैं, इसमें भी यही है। ये सेव settings के लिए दोस्तों, सबसे पहले आपको लोड settings पे क्लिक करना होगा। अगर आप अपने सेटिंग सेव करना चाहते हैं तो लोड सेटिंग जब होगा, जब ये लोडेड हो जाएगा उसके बाद आपको सेव settings करना है। तो ये परमानेंटली आपकी सेटिंग सेव हो जाएगी। जब तक आपकी बैटरी से वायर नहीं निकलेगा आपके ऑडियो सिस्टम का, तब तक ये सेटिंग सेव रहेंगी। दोस्तों बैक चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी settings. ये इल्यूमिनेशन है दोस्तों, इसमें आप अपना इसका ब्राइटनेस और ये कम कर सकते हैं। डिम सेटिंग कितना रखना है आपको, क्लॉक सिंक करना है, मैनुअल रखना है। ये ब्राइटनेस है दोस्तों, ब्राइटनेस से आपने ऑडियो सिस्टम का ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं, देख पा रहे होंगे आप। मैक्सिमम नाइन तक है और मिनिमम वन है। अगर आप रात के समय पे गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो आपका इसका ब्राइटनेस लेवल इसका चार या पाँच रख सकते हैं, और दिन में ड्राइव कर रहे हैं तो थोड़ा विजिबिलिटी इसमें कम हो जाती है, तो आप इसको नाइन तक भी कर सकते हैं। बैक चलते हैं दोस्तों, दूसरा दिखाता हूं मैं आपको। ये सिस्टम settings है, इस पर मैं क्लिक करूंगा। एस रिमोट, एस रिमोट मतलब स्टेयरिंग रिमोट। जैसे कि बहुत लोग क्या होता है कि आफ्टर मार्केट अपनी गाड़ी में स्टीयरिंग माउंटेड रिमोट लगवाते हैं, जैसे कि स्विफ्ट में मैंने भी लगवाया, ये आफ्टर मार्केट है, ये आप देख सकते हैं। तो इसको पेयर करने के लिए दोस्तों यहाँ से आपको इसको पेयरिंग की ज़रूरत होती है, इसके पेयरिंग के बगैर चलेगा नहीं। जिस तरह से ब्लूटूथ पेयर होता है आपके दो डिवाइस में, इसी तरीके से आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल भी पेयर करना होगा। एस रिमोट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे ऑफ अगर आप कर देते हैं तो आपका स्टीयरिंग माउंटेड जो है बंद हो जाएगा, वहां से कोई भी बटन्स काम नहीं करेंगे।
इसी तरीके से आप इसको पेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से आप Pioneer पे सेलेक्ट करके अपनी गाड़ी का मॉडल सेलेक्ट करना पड़ेगा इसको। मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, मैंने सुजुकी का सेलेक्ट किया हुआ है इस वजह से क्योंकि मारुति सुजुकी की गाड़ी है तो इसी पे ये पेयर होगा। तो ये ऑलरेडी पेयर्ड है। अब बैक चलते हैं दोस्तों। <laughs> दूसरा फ़ंक्शन है फ़ंक्शन है USB auto on. USB automatically मतलब आप जब लगाएँगे, इंसर्ट करेंगे यहाँ पे पेन ड्राइव तो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। क्लॉक आप सेट कर सकते हैं यहाँ पे, ये क्लॉक के फ़ंक्शंस हैं। बीप अगर आप चाहते हैं, मीन्स कोई भी बटन दबाने पे जो बीप आती है उसको आप ऑन या ऑफ़ कर सकते हैं। ये इन्फो डिस्प्ले मीन्स अपनी डिस्प्ले पे आप क्या चाहते हैं, क्या देखना चाहते हैं, क्लॉक देखना चाहते हैं या फिर ट्रैक, लाइव ट्रैक का इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, या सोर्स देखना चाहते हैं कि इस समय पे ब्लूटूथ चल रहा है या रेडियो चल रहा है, तो या ट्रैक का इन्फॉर्मेशन, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ से। यह है ऑटो पीआई, यह है ऑक्स केबल अगर आप ऑन या ऑफ रखना चाहते हैं, ये ब्लूटूथ ऑन या ऑफ रखना चाहते हैं। अगर यहाँ से आप ब्लूटूथ ऑफ कर देंगे तो आपका सिस्टम ब्लूटूथ विजिबिलिटी उसकी बंद हो जाएगी, दैट मीन्स कि आप उसको पेयर नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे अगर आपके एक से कई सारे डिवाइस अगर आपके फ़ोन से इस डिवाइस यानी कि कई सारे फ़ोन अगर आप इसके कनेक्ट कर लेते हैं इस Pioneer के सिस्टम से, तो हो सकता है इसकी मेमोरी फुल हो जाए और डिवाइस कनेक्ट ना कर पाए। तो यहाँ से आप डिवाइस की मेमोरी क्लियर भी कर सकते हैं। आप यहाँ से क्लिक करेंगे, यस करेंगे, वो क्लियर हो जाएगी। अब इस पर कोई भी डिवाइस कनेक्टेड नहीं होगा ऑटोमेटिकली, आपको दोबारा से डिवाइस को पेयर करके कनेक्ट करना पड़ेगा। फ़ोन कनेक्ट, कौन सा फ़ोन कनेक्ट करना चाहते हैं, एंड्रॉयड या अदर्स, तो आपका बेसिकली मैं एंड्रॉयड पे सेट करके रखता हूँ दोस्तों, क्योंकि मेरे पास एंड्रॉयड फ़ोन है। और ये स्टीयरिंग रिमोट दोबारा से आ गया है, वही स्टीयरिंग माउंटेड के लिए। अब आगे चलते हैं दोस्तों, मिक्स ट्रैक है इसी तरीके से ये, इसमें शॉर्ट प्लेबैक है, मतलब गाना आप पूरा सुनना चाहते हैं या फिर शॉर्ट सुनना चाहते हैं। अगर आप शॉर्ट प्लेबैक पे क्लिक करेंगे तो ये गाना आधा ही प्ले करेगा, उसके बाद नेक्स्ट हो जाएगा। इसी तरीके से मिक्स पैटर्न है, डिस्प्ले क्या रखना चाहते हैं उसका रहेगा। और नेक्स्ट है दोस्तों फंक्शंस। फंक्शन पे आप क्लिक करेंगे, एक ये स्टीयरिंग रिमोट आता है, बस फंक्शंस में यही है, एक ही फंक्शन रहेगा। तो दोस्तों फिर से ये ऑडियो आ जाता है। तो ये आपके फंक्शंस रहेंगे Pioneer के सिस्टम के। ठीक है दोस्तों, ये प्रीवियस का बटन है और ये डिस्प्ले के लिए आप डिस्प्ले चेंज कर सकते हैं यहाँ से। आप क्या डिस्प्ले पे इंफॉर्मेशन चाहते हैं उसी पे ये देखिए, एक सेकेंड मैं इसको आ, यहाँ से अगर मैं इसको एफएम पे चेंज करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ मैं डिस्प्ले चेंज कर सकता हूँ। बेसिक इन्फो चाहते हैं, क्लॉक चाहते हैं, या किस तरीके की क्या फ्रीक्वेंसी का इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, किसी भी टाइप का आप इन्फॉर्मेशन अपने डिस्प्ले में चाहते हैं तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। दोस्तों ये बटन है आपके कॉल अटेंड का और कॉल डिस्कनेक्ट करने का है। ये बटन है आपका DVD player eject, DVD eject करने का बटन है, यानी कि अगर आप डीवीडी को इंसर्ट करते हैं तो इजेक्ट का ये बटन रहेगा। तो दोस्तों ये तो थी Pioneer double din music system की फुल settings, किस तरह से ऑडियो सेट करना है, क्या इसका सिस्टम सेटिंग रहेगा, किस तरीके से आपको ब्लूटूथ से अपना डिवाइस पेयर करना है और ऑक्स केबल कैसे लगेगा, सारा कुछ मैंने इस वीडियो में बताया आपको। तो ये वीडियो दोस्तों यहीं तक, अगले वीडियो में जल्द मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। और हाँ, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो प्लीज़ कर लें, क्योंकि इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है।